नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय atharva academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं जिसका रिलेशन एक इंटरनेशनल रिलेशन के साथ में भी है, है ना। इंटरनेशनल रिलेशन हो गया, इंटरनेशनल ट्रेड हो गया, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, उसमें इस टॉपिक का बड़ा महत्व है। और Geography के अगर हम बात करें तो Geography में तो ये हमेशा इससे कई क्वेश्चन जो है बार-बार बनते रहे, चाहे upsc हो, चाहे mppsc हो या अदर स्टेट एग्जाम हो। आ, तो हम ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए सीधे आते हैं हम हमारे टॉपिक पे। हमारा टॉपिक है major strait of the world. हमारे वर्ल्ड में कौन-कौन से स्ट्रेट है, इसको हम 360 डिग्री में पूरी तरह से समझेंगे। देखिए, सबसे पहली बात आती है स्ट्रेट की। यहाँ पर मैंने एक शब्द यूज़ किया है स्ट्रेट को। तो सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। हम स्ट्रेट की बात करते हैं तो स्ट्रेट होता क्या है, तो आपको पहले तो ये मालूम होना चाहिए कि स्ट्रेट का मतलब ये होता है, या हिंदी में हम इसे बोलते हैं जल डमरू मध्य। इसका मतलब ये होता है कि ये एक ऐसा पैसेज होता है जो दो वाटर बॉडीज़ को लिंक करता है। यानी कि आप जब जब स्ट्रेट का शब्द सुनेंगे तब तब आप दो वाटर बॉडी को कनेक्ट होता हुआ पाएंगे। इसके अलावा जब दो वाटर बॉडी कनेक्ट होती है उसी के साथ साथ क्या होता है, दो लैंड मास यानी कि दो स्थलखंड भी क्या होंगे, अलग-अलग होंगे। तो हम सिंपल तरीके से अगर हम स्ट्रेट की डेफिनेशन दें तो स्ट्रेट की डेफिनेशन में हम ये बोल सकते हैं कि दो वाटर बॉडी को कनेक्ट यानी कि दो जल निकाय को जोड़ने वाला और दो स्थलखंड को पृथक करने वाला को हम क्या कहेंगे, स्ट्रेट कहेंगे। ठीक है, तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है major strait of the world. यहाँ पर हम विश्व में अलग-अलग क्षेत्रों में जो भी स्ट्रेट है उनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। अब जैसे कि हम आ, इसी लेक्चर में आप ये जानेंगे हार्मुज स्ट्रेट कहाँ पर है, आपका बाब अल मंडेब स्ट्रेट कहाँ है, Gibraltar स्ट्रेट कहाँ पर है, इसके अलावा आपकी स्वेज नहर हो गई, फिर इसके बाद में मोजाम्बिक चैनल हो गया, मोजाम्बिक चैनल हो गया, फिर इसके बाद में आप देखेंगे बेरिंग, बेरिंग स्ट्रेट हो गया, बेरिंग संधि हो गई, मलक्का स्ट्रेट हो गया। इन सब के बारे में हम डिटेल में जानेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या बन सकते हैं, तो क्वेश्चन ये पूछे, देखो एक तो ये पूछा सकता है कि इस पर्टिकुलर स्टेट का इंटरनेशनल क्या महत्व है, अगर अंतर्राष्ट्रीय महत्व की बात करें। दूसरा लोकेशन पूछी जा सकती है कि कहाँ पर ये लोकेट है। तीसरा क्वेश्चन इसमें ये भी बन सकता है कि ये वाटर स्ट्रेट जो है वो किन दो वाटर बॉडी को कनेक्ट कर रहा है। और थोड़ा सा और डिटेल में जाएं तो जैसा कि upsc पूछता है कि अगर इस वाटर स्ट्रेट को आप ट्रेवल करते हुए आगे की तरफ जाते हो तो कौन सी वाटर बॉडी आपके रास्ते में आएगी, है ना। तो इस तरह के कुछ ट्रिकी क्वेश्चन भी जो है इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम वर्ल्ड के स्टेट के बारे में पढ़ने से पहले पहले हमारा जो फोकस रहेगा वो मेनली इस पहला जो हम लेक्चर में कवर कर रहा हूँ मैं, वो आपको कर रहा हूँ इंडिया और इंडिया के आसपास वाले स्टेट जो कि हमको कई तरह से प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पहले स्टेट से। पहला स्टेट है हमारा पाक स्ट्रेट। अगर हम बात करें तो पाक स्ट्रेट की, देखिए पाक स्ट्रेट की बात करें तो पाक जल संधि ये स्थित है आपके तमिलनाडु वाले पोर्शन और श्रीलंका का जाफना प्रायद्वीप है ना, यहाँ पर स्थित है। ये बे ऑफ, ये पाक बे है, पाक की खाड़ी वहां पर है तमिलनाडु और जाफना, ये हमारा श्रीलंका का जो उत्तरी पार्ट है ये जाफना है, उसको दोनों के बीच में स्ट्रेट है पाक स्ट्रेट। जैसे हम फिर वापस से आते हैं डेफिनेशन पे, मैंने बोला था पाक स्ट्रेट का मत, स्ट्रेट शब्द जहां भी आए तो समझ लेना क्या है, दो वाटर बॉडी क्या कर रही है, लिंक कर रही है। तो यहाँ पे कौन सी दो वाटर बॉडी, तो यहाँ पे आप देखेंगे बे ऑफ बंगाल है और यहाँ पर पाक बे। तो बे ऑफ बंगाल और पाक बे को कनेक्ट करने वाले स्ट्रेट को हम क्या बोलेंगे, पाक स्ट्रेट। ये पाक स्ट्रेट के बारे में एक और पता होना चाहिए कि भारत श्रीलंका के बीच में ये सीमा रेखा का निर्धारण भी करता है। <coughs> इसके अलावा हम देखें तो पाक स्ट्रेट में एक और चीज आती है कि एक तमिलनाडु की एक फेमस नदी है वेगई नदी। यहाँ पर हम बात करें तमिलनाडु की एक फेमस रिवर है वेगई रिवर। वेगई रिवर भी पाक संधि में गिरती है। अच्छा, वेगई रिवर के बारे में आपको पता होना चाहिए, हमारे यहाँ एक द्रविडियन शैली का एक साउथ इंडिया में एक फेमस मंदिर है मदुरई में स्थित। मदुरई का एक मीनाक्षी मंदिर आपने सुना होगा, मदुरई का मीनाक्षी टेम्पल शिव पार्वती पार्वती को समर्पित है। ये मदुरई का मीनाक्षी टेम्पल जो कि अपने गोपुरम और बड़े-बड़े टावर्स के लिए जाना जाता है, तो ये वेगई नदी के तट पर ही स्थित है। और वो वेगई नदी कहाँ गिरती है, पाक की खाड़ी में। तो यहाँ पर एक चीज़ तो हम समझ चुके हैं कि पाक स्ट्रेट कहाँ पर है, तो बे ऑफ पाक बे और बे ऑफ बंगाल के बीच में पाक स्ट्रेट स्थित है। और अगर इसका लोकेशन वाइज देखें तो ये तमिलनाडु और आपका श्रीलंका का उत्तरी द्वीप जो कि जाफना द्वीप है उनके बीच में स्थित है और भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा बनाता है। अच्छा, इसके पाक स्ट्रेट के आप थोड़ा सा दक्षिण की तरफ आएंगे तो आपको एक एडम ब्रिज दिखेगा, है ना, जिसके लिए हम शब्द यूज करते हैं एडम्स ब्रिज, एडम्स ब्रिज या आदम का पुल, या फिर हम इसे बोलते हैं राम सेतु।
है ना, जिसमें जिसका काफ़ी हमारे पौराणिक महत्व है इस पुल का। इसके बारे में आपको मालूम होगा। देखो राम सेतु का जैसे कि हम बात करते हैं, वाल्मीकि रामायण में जिक्र किया गया है कि रामचंद्र जी जब श्रीलंका की तरफ जा रहे थे, है ना, जब लंका की तरफ जा रहे थे आ, सीता माता को लेने के लिए, तो नल और नीर आ, नल और नील की सहायता से ये एक पुल बनाया गया था, जिससे वानर सेना जहाँ पर आ, लंका की तरफ जा पाई थी। अब इसका एक ये तो धार्मिक महत्व है जिसका हम उल्लेख कई पुराणों में मिलता है और रामायण में भी हमको इसका उल्लेख मिलता है। लेकिन इसके साथ साथ हम जैसे इसको बोलते हैं आदम का पुल, तो आदम के पुल में अगर देखें तो इस्लामिक मान्यता में कुरान में ये बोला जाता है कि श्रीलंका में जो आदम पीक है, है ना, वहाँ सॉरी जहाँ पर एक पहाड़ी है श्रीलंका में, वहीं पर जन्नत से आदम को आ, निकाल के पहली बार जब आदम को निकाला गया था जन्नत से, तो वो यहाँ पे प्रकट हुए थे श्रीलंका में, और श्रीलंका से भारत आने के लिए उन्होंने एक पुल बनाया था जिसे उन्होंने बोला था आदम का पुल। तो एक इस्लामिक मान्यता के साथ में भी जुड़ा हुआ है ये पुल और हिंदू मान्यता के साथ में भी जुड़ा हुआ है। और अभी इसमें काफ़ी वर्क चल रहा है भारत सरकार द्वारा जो है इसका, क्योंकि इसका इतिहास अगर देखा जाए राम सेतु का, तो वो होता है अठारह हज़ार साल पुराना इतिहास है। तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी अभी पूरी तरह से हमें नहीं मिल पाई है, लेकिन इस पर रिसर्च चल रही है, क्योंकि साइंटिफिक तरीके से इसको ये बोला जाता है कि ये चूने के चट्टान, ये जो कोरल रीफ होती है, है ना, उसके सहारे बना हुआ पुल है। या फिर ये भी कहा जाता है कि ज्वालामुखी चट्टाने जो वॉल्केनिक इरप्शन के बाद में जो चट्टानें आई थी, वो चट्टानें पानी में तैर रही थी, उसके कारण ये पुल बन गया है। इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज जो है राम सेतु से संबंध में आती रहती है। अभी हालांकि कई सांस यानी कई दलों के द्वारा रा, जो राजनीतिक दलों के द्वारा इसको भारत का राष्ट्रीय विरासत स्थल घोषित करने पर भी मांग उठ रही है राम सेतु की। और अभी काफ़ी यानी अगर हम बात करें इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इंडिया में कुछ चीज़ें जो हैं, जैसे कि हम बात करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री में सरस्वती नदी के बारे में, है ना। सरस्वती नदी जो कि आप देखते हैं कि उत्तर वैदिक काल में विलुप्त हो जाती है, उस नदी के बारे में हमने काफ़ी सुना है, लेकिन आ, आज की तारीख में हम उसको घग्गर नदी से ज़रूर कनेक्ट करते हैं, लेकिन सरस्वती नदी किस तरह से लुप्त हुई है तो वो भी एक थ्योरी है जिस पे खोज जारी है। वैसे ही हम बात करते हैं द्वारिका, गुजरात वाला पोर्शन एक बड़ा सा शहर समुद्र के अंदर डूब गया था, उसके बारे में भी रिसर्च चल रही है। और थर्ड ये आपका राम सेतु है ना, ये भारत के कुछ तीन एरिया है जहाँ पर अभी रिसेंट में काफ़ी हम आगे बढ़े हैं और इस पर आगे भी रिसर्च चलती रहेगी। तो यहाँ पर हमने दो तीन चीज़ें सीख ली है। एक तो पाक स्ट्रेट के बारे में जाना, साथ ही साथ हमने यहाँ पर एडम ब्रिज के बारे में भी जाना। अच्छा, एडम ब्रिज अगर आप Geography में, फिजिकल Geography के हिसाब से देखें तो हम इसको इस्थमस का भी एक एग्जाम्पल मान सकते हैं। एडम ब्रिज आपका एक इस्थमस का एग्जाम्पल है जो कि क्या कर रहा है, ये दो लैंड बॉडी को जोड़ रहा है, ठीक है। और ये राम सेतु कहाँ किन के बीच में है, तो पंबन, ये आता है पंबन आइलैंड रामेश्वरम से किसके बीच में है, मन्नार द्वीप श्रीलंका में, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि राम सेतु पंबन टू मन्नार आइलैंड इनके बीच में स्थित है। क्लियर? तो हमने पहला स्टेट जाना है, अब इसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट स्टेट की तरफ, ठीक है। अच्छा, पहले हम इंडिया के आसपास ही देख रहे हैं, तो हम जैसे अंडमान निकोबार तरफ जाते हैं तो अंडमान निकोबार में एक हमको एक और पाक बे से हम पाक स्टेट से आगे बढ़ते हैं तो अंडमान निकोबार में आपको एक पैसेज मिलता है जिसे हम कहते हैं डंकन पैसेज। डंकन पैसेज ये बेसिकली किनके बीच में स्थित है अगर देखें तो साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में आता है। और एग्जैक्ट लोकेशन देखें तो हम इसको बोल सकते हैं ये रटलैंड, रटलैंड आइलैंड और लिटिल अंडमान के बीच में स्थित है डंकन पैसेज। क्लियर? इसके बाद में हम आते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। पहले हमने देखा यहाँ पर Palk Strait, Adam Bridge, Adam Bridge के बाद में फिर हमने इधर देखा डंकन पैसेज। अब उससे आगे बढ़ते हुए हम आते हैं सीधे मलक्का स्ट्रेट पे। मलक्का स्ट्रेट का इंटरनेशनल ट्रेड में काफ़ी बड़ा योगदान है और काफ़ी यानी कि ये सामरिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो बहुत महत्वपूर्ण है। वो क्यों चाइना भी, चाइना के व्यापार भी इससे प्रभावित होता है, साथ ही साथ भारत का भी बड़े पैमाने पर इससे व्यापार प्रभावित होता है। और ये मलक्का स्ट्रेट की अगर हम बात करें तो भारत का साउथ ईस्ट एशिया से जो रिलेशन है, ट्रेड रिलेशन है ना, जैसे कि हम एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में एक संगठन पढ़ते हैं आसियान, आसियान है ना, जो कि 10 देशों का संगठन है आसियान। उसके साथ में भारत की दो नीतियां भी बनी थी। पहले 91 में लुक ईस्ट पॉलिसी नरसिम्हा राव के समय जारी की गई थी और मोदी जी ने उस नीति को कन्वर्ट करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी में कन्वर्ट करा था, जिसमें हम व्यापार में डाइवर्सिटी के लिए हमने अब हमारा व्यापार प्रमोट कर रहे हैं हम कहाँ के, साउथ ईस्ट एशियन नेशंस के साथ में, तो उसमें मलक्का का बड़ा योगदान होता है। इसके अलावा चाइना का भी एक लिए भी ये बड़ा इम्पोर्टेंट स्ट्रेट है, क्योंकि चाइना का भी फिफ्टी परसेंट के लगभग व्यापार जो है वो इससे प्रभावित होता है मलक्का स्ट्रेट से। तो पहले तो हम जानेंगे कि मलक्का स्ट्रेट एक्चुअल में है कहाँ पर। तो अगर हम देखें तो मलक्का स्ट्रेट की लोकेशन अगर हम देखते हैं तो इंडोनेशिया और मलेशिया, ये वाला इंडोनेशिया और मलेशिया के पास वाला रीजन जो है यहाँ से गुजरता है मलक्का स्ट्रेट, है ना, जिसमें इंडोनेशिया, मलेशिया और आप सिंगापुर को भी ऐड कर सकते हैं। तो तीन देशों के बीच में स्थित है, मलेशिया, इंडोनेशिया और सिंगापुर के बीच में मलक्का स्ट्रेट। अब इसमें देखें तो ये वाला पोर्शन जो है मलक्का स्ट्रेट का, इसके बारे में कुछ चीज़ें आपको और पता होना चाहिए, क्योंकि मैंने बोला कि स्ट्रेट है ना, तो सबसे पहले तो स्ट्रेट है तो हम पहले ये जान लेते हैं कि ये किन किन सागर के बीच में स्थित है ना। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं साउथ चाइना सी का विस्तार दिख रहा है और इधर आपका है अंडमान सी। तो अंडमान सी और साउथ चाइना सी के बीच को, आ, को कनेक्ट कर रहा है। साउथ चाइना सी की बात करें तो एक तरह से ये हमको आ, इंडियन ओशियन से हमको कहाँ ले जाएगा, ये पैसिफिक ओशियन से, है ना, वहाँ से हमारा रिलेशन जुड़वाएगा। अब एक चीज़ और है, इंडो मलेशिया, ये आपका मलेशिया वाले रीजन में आ रहा है आपका मलक्का स्ट्रेट। ये मलक्का जो जगह है वो कहाँ पर है, मलेशिया में। और सुमात्रा में एक शासक थे परमेश्वर, राजा परमेश्वर, उन्होंने 1396 में मलेशिया में मलक्का को बसाया था। मलक्का नदी के तट पर मलक्का को बसाया था। किनने बसाया था? सुमात्रा के राजा परमेश्वरन। और 2008 में जो है इस को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में भी नामांकित किया गया था। अब ये तो बेसिक जानकारी हो गई। अब इसमें हम जानते हैं कि इसका हमारे यानी कि क्या इम्पोर्टेंस है। तो आपको एक और चीज़ देखवाऊंगी, एक तो मैंने बता दिया आपको कि साउथ ईस्ट एशिया से तो जोड़ ही रहा है, ठीक है, लेकिन हाल ही में इसके साथ में एक और बात जुड़ी हुई है कि इसकी गहराई जो है मलक्का स्ट्रेट की, मलक्का स्ट्रेट की अगर गहराई की बात करें तो गहराई 25 किलोमीटर के लगभग है, 25 किलोमीटर गहरा है, है ना। अब गहराई कम होने के कारण क्या होता है, यहाँ से जब भी समुद्र से इस पर्टिकुलर मलक्का स्ट्रेट से जब भी जहाज निकलते हैं तो उनकी स्पीड क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब कम होने के कारण क्या होता है कि अभी हाल ही के वर्षों में यह हो रहा है कि मलक्का स्ट्रेट से जब भी जहाज निकलते हैं, कम स्पीड करते हैं, वैसे ही उन जहाज को क्या है, लूट लिया जाता है। क्योंकि आपको ये डेटा जो है भारत सरकार की तरफ से जारी किया गया है। भारत सरकार में आप देखोगे एक गुरुग्राम में, गुरुग्राम में एक आईएफसी सेंटर है, आईएफसी सेंटर जो कि क्या है, इंटरनेशनल फ्यूजन सेंटर है। इंटरनेशनल फ्यूजन सेंटर जो कि हिंद महासागर में जो सुरक्षा संबंधित जो जितने भी डेटा होते हैं उनका कलेक्शन कहाँ किया जाता है, IFC centre, international fusion centre, जो कि कहाँ पर है, गुरुग्राम में। उन्होंने बोला था कि मलक्का स्ट्रेट हाल ही के वर्षों में एक बड़े पैमाने पर समुद्री लुटेरों से प्रभावित रहा है, जिसके कारण जो है यहाँ पर व्यापार काफ़ी डिस्टर्ब हुआ है। तो अब ये भी आशंका बताई गई है कि मलक्का कहीं पायरेसी हब के रूप में कन्वर्ट नहीं हो जाए। ठीक है, तो ये तो एक कुछ बेसिक चीज़ है। और आपको मालूम है चाइना जिस तरह से अपनी साउथ चाइना सी में गतिविधि बढ़ा रहा है, तो उसी गतिविधि के तहत वो मलक्का स्ट्रेट पे भी क्या है अपना एक कब्जा चाहता है। क्योंकि क्या होता है कि जब यहाँ से व्यापार होता है तो इसका, इस पर नियंत्रण जो है वो भारत का ज़्यादा है, जिसके कारण क्या है कि उसको व्यापार में कहीं जो है बाधाएं का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए जो है चाइना अब अपनी एग्रेसिव नीति के तहत इनके तरफ भी आपको बढ़ रहा है आगे। आपने पास्ट कुछ समय में एक संगठन पढ़े होंगे, क्वाड हो गया, ऑकस हो गया, है ना, जो कि चाइना की इन्हीं गतिविधियों के अगेंस्ट गठित किए गए थे। क्वाड हो गया, ऑकस हो गया। अब चाइना भी इसमें एक संगठन बना रहा है और इस पूरे रीजन को वो क्या करना चाह रहा है, उस पर अपना एक कंट्रोल स्थापित करना चाह रहा है। तो उसका मेन रिलेशन जो है किससे है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से है। तो ये तो हमने बेसिक चीज़ें जान ली है। तो हमने पहले देखा पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट के साथ में हमने एडम ब्रिज को जाना, एडम ब्रिज के साथ बाद में हम डंकन पैसेज पे गए, डंकन पैसेज के बाद में हमने देखा मलक्का स्ट्रेट। तो मलक्का स्ट्रेट में बेसिक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कहाँ पर किसके बीच में है, तो ये मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में है, मलेशिया, इंडोनेशिया और सिंगापुर के बीच में आता है। मलक्का स्ट्रेट ये कौन सी वाटर बॉडी को कनेक्ट करता है, तो ये अंडमान सी और साउथ चाइना सी, अंडमान सी और साउथ चाइना सी को कनेक्ट कर रहा है। ठीक है, इसका इंटरनेशनल महत्व हमने देख लिया है, क्लियर। अब इसके आगे हम थोड़ा सा बढ़ते हैं इंडोनेशिया वाले पार्ट में ही, तो जावा और सुमात्रा के बीच में एक और स्ट्रेट पड़ता है जिसे हम बोलते हैं सुंडा स्ट्रेट। सुंडा स्ट्रेट है ना, ये वाला पोर्शन दिख रहा है आपको, ये वाला पोर्शन जो है सुंडा स्ट्रेट है, है ना। सुंडा स्ट्रेट किनके बीच में है, सुमात्रा एंड जावा। सुमात्रा और जावा के बीच में आता है आपका सुंडा स्ट्रेट, जो कि कनेक्ट किसको कर रहा है, जावा सी, है ना, जावा और इंडियन ओशन को जो है ये क्या कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है सुंडा स्ट्रेट। क्लियर। तो यहां पर हमने अभी एक तो आपने जाना मलक्का स्ट्रेट और साथ में सुंडा स्ट्रेट। अब हम थोड़ा सा हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि अभी हमारा मेन मकसद जो है इंडिया और इंडिया के आसपास वाले स्टेट पे बात करना था, तो ये अभी हाल ही में आया, ठीक है। अब हम मलक्का स्ट्रेट ईस्टर्न साइड में तो हमने देख लिया है कौन कौन से स्टेट है भारत के पूर्वी साइड में। अब हम आ, आ रहे हैं भारत के पश्चिमी साइड में, जहां पर अरब सागर और अरब सागर के आगे की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अरब सागर के इधर देखें तो सबसे पहला हमारा आता है most important Hormuz strait. Hormuz strait आपको पहले तो लोकेशन पता होना चाहिए किन ये कौन सी वाटर बॉडी को कनेक्ट कर रहा है, पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान, है ना, यानी कि पर्शियन खाड़ी और ओमान की खाड़ी को दोनों को कनेक्ट कर रहा है। अच्छा, आप एक चीज़ देख रहे हो कि अगर हम हार्मुज स्ट्रेट की बात कर रहे हैं तो हार्मुज स्ट्रेट के नज़दीकी कौन कौन से देश हैं, तो हम देखेंगे ईरान हो गया, इराक, कुवैत, बहरीन, कतर, है ना, यूएई, ओमान, ये सारे देश जो है इससे कनेक्टेड है। अब आपने एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में ओपेक कंट्रीज पढ़ी होगी, ओपेक कंट्रीज है ना, organisation for petroleum exporting countries, जो कि पेट्रोल निर्यातक, ऑयल निर्यातक देशों का एक कार्टेल बेस्ड संगठन है। कार्टेल बेस्ड यानी कि जिसमें उत्पादक मार्केट की डिमांड सप्लाई को रेगुलेट करते हैं और जिससे क्या है उनको एक प्रॉपर तरीके से कीमत प्राप्त हो सके। तो ये कार्टेल बेस्ड संगठन है ओपेक। अब ओपेक कंट्रियों के क्षेत्र में ही ये हार्मुज स्ट्रेट पड़ रहा है, तो इससे ये तो पता है आपको कि अगर हम देखें तो विश्व का 25 परसेंट तेल और 33 परसेंट नेचुरल गैस का व्यापार इस हार्मुज स्ट्रेट्स के थ्रू ही होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय रूप से ये काफ़ी महत्वपूर्ण आ जाता है, क्योंकि इससे तेल, ऑयल और नेचुरल गैस का एक बड़ा व्यापार इन क्षेत्रों से होता है, है ना। या अगर देखा जाए तो ये टोटली थर्टी नाइन किलोमीटर चौड़ा है, थर्टी नाइन किलोमीटर चौड़ा है और 160 किलोमीटर ये लंबा क्षेत्र है। लेकिन ये छोटा है एरिया है, लेकिन ये ऑयल की सप्लाई के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। अच्छा, यहाँ पर क्या है, ईरान जो है अपनी एक्टिविटी काफ़ी बढ़ाता है। अभी ईरान ने अभी रिसेंटली यहाँ पर मिलिट्री एक्सरसाइज करता है और ईरान एक तरह से इस क्षेत्र पर अपना एक दबदबा बना के रखता है, बना के उसने रखा हुआ है। क्योंकि अगर देखा जाए तो यहाँ पर आठ बड़े-बड़े द्वीप भी आते हैं और उसमें से सात बड़े द्वीपों पर जो है ईरान का कब्जा है। और ईरान और यूएसए के आपस में जो कन्फ्लिक्ट चल रहे हैं वो तो आप सर्वविदित है। और अभी देखा जाए तो ऑयल सप्लाई के लिए यहाँ पर ईरान का एक बहुत बड़ा नियंत्रण बना हुआ है। क्लियर? तो ये थोड़ी सी बेसिक चीज़ें हो गई। इसको हम इंटरनेशनल जब रिलेशंस पढ़ेंगे तो उसमें और डिटेल में हम इसको पूरा हार्मुज स्ट्रेट और इसका इंटरनेशनल अफेयर में क्या योगदान है उसमें हम आगे उसमें डिटेल में डिस्कस करेंगे। चूँकि अभी हम Geography से रिलेटेड ही हम ले रहे हैं इसको, तो एक सिंपल वे में समझ लेते हैं। पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के बीच में स्थित है। पच्चीस परसेंट तेल और थर्टी थ्री परसेंट यहाँ पर नेचुरल गैस का व्यापार में इसका एक बड़ा योगदान है। क्लियर? अब इसके बाद में आते हैं हम अगला, इसी के अगले रीजन पे हम जैसे आते हैं लाल सागर में, तो वहाँ पर एक महत्वपूर्ण वाटर स्ट्रेट मिलता है बाब अल मंडेब। बाब अल मंडेब ये कहाँ पर है? तो ये रेड सी वाले पोर्शन पे, रेड सी वाले पोर्शन में आपको दिखेगा बाब अल मंडेब। कौन सी दो वाटर बॉडी को कनेक्ट कर रहा है? तो बाब अल मंडेब रेड सी और gulf of Aden, Red Sea और गल्फ ऑफ अदन, ये वाला पोर्शन दिख रहा है रेड सी और ये गल्फ ऑफ अदन। अब यहाँ पर एक चीज आई है, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं रेड सी की या लाल सागर की, तो लाल सागर के बारे में एक चीज़ तो ये पता होना चाहिए कि लाल सागर में पानी का कलर लाल नहीं है। इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर एक ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको हम जानते हैं ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रियम, ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रियम, ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रियम, ये बड़े पैमाने पर इस सागर में फैली होती है और उसका कलर लाल होता है, जिसके कारण इस सागर को हम लाल सागर कहते हैं। यानी कि इसका मतलब यह है कि पानी का कलर इसका लाल नहीं है। अच्छा, एक और चीज़ है, अगर हम यहाँ पे चूंकि नक्शे में आपको दिख नहीं रहा, लेकिन अगर रेड सी के आप अगर आप एटलस देख रहे होंगे तो रेड सी के ऊपर वाले पोर्शन में आपको मिलती है स्वेज नहर, और स्वेज नहर के खुल जाने के, स्वेज नहर आपको मालूम है 1869 में खुली थी, उसके खुल जाने के कारण क्या है कि इस आ, लाल सागर का महत्व इंटरनेशनल व्यापार में काफ़ी बड़ा हो गया है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट आपको यूरोप से कनेक्टिविटी दे रहा है, यूरोप से एशिया की सीधे सीधे कनेक्टिविटी हो रही है। क्योंकि पहले अगर आपको मालूम होगा कि स्वेज नहर ना होने के कारण यूरोप से जो जहाज आते थे वो अफ्रीका के केपटाउन से होते हुए आते थे, तो हज़ारों किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती थी। अब स्वेज नहर खुलने के कारण उनकी डायरेक्ट डायरेक्ट उनकी एंट्री कहाँ हो जाती है? रेड सी में, और इसके द्वारा वो सीधे जो है भूमध्य सागर का कनेक्शन अगर देखें तो ये हिंद महासागर से करवा देता है। किससे? भूमध्य सागर का कनेक्शन किससे हो जाता है? हिंद महासागर से। अब यहाँ पर कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि जैसे रेड सी की बॉर्डर को की सीमा पर आने वाले कौन-कौन से देश हैं, तो आपको इधर दिख रहा है मिस्र हो गया, इरिट्रिया हो गया, आपका मिस्र हो गया, इरिट्रिया हो गया, जिबूती हो गया, यमन हो गया, फिर इसके बाद में देखते हैं हम सूडान, ये सारे देश लाल सागर की सीमा बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने जाना है बाब अल मंडेब संधि के बीच में, है ना। तो बाब अल मंडेब जल संधि या बाब अल मंडेब वाटर स्टेट किन के बीच में है? रेड सी और गल्फ ऑफ अदन के बीच में है। क्लियर? और रेड सी को रेड सी क्यों कहा जाता है ये हमने देखा है, और इसकी कौन कौन सी बॉर्डर रेखा है तो ये जान लिए, ठीक है। तो आज हम फर्स्ट पार्ट में स्टेट में हमने इंडिया और इंडिया के पास के कौन कौन से स्टेट हैं उनके बारे में जाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे 8 डिग्री, 9 डिग्री, 10 डिग्री चैनल के बारे में। इसके अलावा हम थोड़ा सा यूरोप वाले पार्ट में आएंगे जहां पर जिब्राल्टर स्ट्रेट के बारे में पढ़ेंगे, नॉर्थ चैनल के बारे में पढ़ेंगे, इसके अलावा स्वेज नहर और ये होते हुए फिर हम पनामा नहर और ये आगे बढ़ते हुए मैगलेन संधि को करते हुए फिर बेरिंग, बास्पोरस इनके बारे में पढ़ते हुए हम इसको ख़त्म करेंगे। तो आशा करता हूँ कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thank you very much.